Hello everyone, welcome back to COACHIFY। आज हम डिस्कस करने वाले हैं जनरल अवेयरनेस के 24 क्वेश्चन जो कि आपकी आने वाली एग्जाम DFCCIL के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज का जो सेशन होने वाला है उसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट Reasoning के क्वेश्चन दिखेंगे, साथ ही साथ कुछ जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन दिखेंगे। आपको सेशन को स्किप नहीं करना है, कंप्लीट एंड तक देखना है। आपके लिए जो सीरीज लाई जा रही है वो आपका कंप्लीट जनरल अवेयरनेस का पोर्शन कवर अप करवाएगी। अगर आपने इसके पहले के सेशंस नहीं देखे होंगे तो वो ज़रूर जाकर देखें, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे सेशंस थे। आपको एग्जाम में जिस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस को कवर अप किया गया था। और भी कुछ नए नए सेशंस जैसे जैसे आ रहे हैं वैसे वैसे आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट कवर अप किया जा रहा है। आपने एक इंडियन रेलवे का मैंने वीडियो डाला था जिसमें इंडियन रेलवे के बारे में पूरी हिस्ट्री मैंने एक्सप्लेन की है आप लोगों के लिए। वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है, बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन उसमें कवर अप की है। अगर आपने नहीं देखा होगा तो वो वीडियो ज़रूर जाकर देखें, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपकी एग्जाम के लिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, who won the gold medal in the 2021 parachuting world cup at Al Ain in the UAE on 21st of March 2021। 2021 का जो पैराशूटिंग वर्ल्ड कप हुआ Al Ain in UAE on 21st of March 2021, उसमें किसने गोल्ड मेडल हासिल किया, ये क्वेश्चन में पूछा हुआ है। तो आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी सिंहराज। सिंहराज ने हासिल किया है gold medal in parachuting world cup at Al Ain, जो यूएई में हुआ। तो आपको ये भी ध्यान में रखना है कि 2021 का पैराशूटिंग वर्ल्ड कप कहाँ पे हुआ, जो कि हुआ आपका यूएई में, ठीक है। और किसने गोल्ड मेडल जीता है? सिंहराज ने जीता है। इन्होंने किसको डिफीट किया है? सरवर इब्रागिमोव को डिफीट करके इन्होंने गोल्ड मेडल को हासिल किया है, ठीक है, in the P one men's 10 metre air pistol S one, ठीक है, जो कि आपको ये पिक्चर में नजर आ रहा होगा, इस टाइप का कुछ ये शूटिंग हुआ था। टर्की के मुरहम कोरहान यामाक जो है उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ये टर्की से बिलोंग करते हैं। और अगर आपको ब्रॉन्ज मेडल पूछा गया कि पैराशूटिंग वर्ल्ड कप 2021 में ब्रॉन्ज मेडल किसने जीता है, तो आंसर होगा मुरहम कोरहान यामक, इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। तो बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, two men M and N started walking from the same point. अब एम और एन जो है ये दोनों भी एक सेम पॉइंट है, यहाँ से दोनों वॉक करना स्टार्ट कर रहे हैं। M walk 4 metre west, M जो है वो 4 मीटर वेस्ट में जाता है एंड then turn left, और उसके बाद एक लेफ्ट टर्न लेता है और वॉक करता है 2 मीटर, ठीक है, इतना समझ आया। मीनवाइल उसके बाद एन वॉक करता है 6 मीटर साउथ। अब एम और एन ने यहीं से स्टार्ट किया तो, तो एन जो है वो यहाँ से स्टार्ट करता है और वो 6 मीटर साउथ में जाता है and then turn west and walk 4 kilometre. अब एक वेस्ट टर्न लिया और 4 किलोमीटर चला, that means यहाँ पे आ गया।
ठीक है, देन है then turn left and walk 1 kilometre. अब एक लेफ्ट टर्न लिया और 1 किलोमीटर वॉक किया। Where is M with respect to N. अब एम यहाँ से स्टार्ट किया था, यहाँ पे आके रुका था एम, ठीक है, एन ने यहाँ से स्टार्ट किया था, ये यहाँ पे आकर रुका। तो कहीं ना कहीं एम और एन का जो डिस्टेंस बना है वो ये 6 था, यहाँ से 2 गया तो ये 4 बचा और यहाँ का 1, तो 4 प्लस 1 इज 5, तो 5 हो जाएगा दोनों के बीच का डिस्टेंस बिटवीन एम और एन। और हमें डायरेक्शन जो पूछा है वो एम का पूछा है, तो एम जो है वो नॉर्थ में आता है। So answer will be option D, 5, M is 5 kilometre north of N. ठीक है, इसका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ आया होगा। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 3। Who is the author of the book Artificial Intelligence and the Future of the Power, 5 Battlegrounds? तो Artificial Intelligence and the Future of Power के ऑथर कौन है ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, राजीव मल्होत्रा जी जो है वो Artificial Intelligence and Future of Power के ऑथर है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which one set of letters when sequentially place at the gaps in the given letter series shall complete it. अभी हमें एक सीरीज दी हुई है, इसे हमें कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे जो लेटर्स गिवन है वो है ए, देन है बी, देन है डी, देन है सी, देन है ए। ठीक है, और ऑप्शंस अगर आप ऑब्जर्व करते हो तो आपको जो लेटर्स दिख रहे हैं वो फ्रॉम ए टू ई दिख रहे हैं। That means कहीं ना कहीं ये जो सीरीज है ये एग्जिस्ट करती है between the letters A to E. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ए से लेके ई तक के बीच के कुछ लेटर्स को अरेंज करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले ए है, ए के बाद क्या आता है, बी आता है। मैंने प्लेस कर दिया, जस्ट प्लेस किया। क्यों? क्योंकि ऑप्शंस में बी और ए से ही स्टार्टिंग है, तो मुझे ए के बाद में इधर ए आएगा या फिर बी आएगा, तो मैंने ए के बाद पहले बी को प्लेस कर दिया। ठीक है, अब फिर से ए आ गया, ए के बाद बी प्लेस किया, फिर से ए आया, तो मैंने फिर से बी प्लेस किया, बी, बी के बाद आता है सी। तो आपको एक बात समझ आई होगी, ए के बाद बी प्लेस किया, एक लेटर प्लेस किया, फिर ए के बाद हमने दो लेटर्स को प्लेस किया, देन अगेन ए आया, फिर अगेन बी आया, फिर मैंने सी यहाँ पे डाला, तो अब क्या हो रहा है, 3 लेटर्स प्लेस हुए हैं। अब यहाँ पे फिर से ए आएगा, फिर यहाँ पे बी आएगा, फिर यहाँ पे सी, डी और यहाँ पे नया लेटर ई प्लेस होगा। मतलब क्या हो रहा है कि हर बार ए के बाद एक लेटर ऐड हुआ, फिर कभी दो लेटर्स ऐड हुए, फिर 3। मतलब कि हुआ ये कि हर बार जो ए बी सी की जो ये सीरीज है ये ऐसी बनी कि पहले ए बी, फिर ए बी सी, फिर बनी ए बी सी डी, फिर बनी A B C D E, फिर बनेगी कंटिन्यूसली से कॉन्सिक्यूटिवली वो बनती जाएगी। तो हमें यहाँ तक की गिवन थी, तो हमारा जो आंसर बनेगा इसका ऐसा बनेगा बी, फिर हमारा बी सी आया, फिर आया सी, तो B B C C, जो कि ऑप्शन ए में अवेलेबल है। जो भी हमने फिलिंग, जो भी फिल इन द ब्लैंक में हमने फिल किया वो सारी चीज़ें हमारे ऑप्शन ए में अवेलेबल है, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, डिफिकल्ट नहीं था। आपको सबसे पहले जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चंस दिखेंगे तो आपको ये चीज़ करना है कि आपको आपके जो ऑप्शंस है उसको ऑब्जर्व करना है, ताकि आपको पता चले कि फिल इन द ब्लैंक में आपको जो लेटर्स डालने हैं वो किस टाइप के डालने हैं। आपको ऑप्शंस में दिख रहा है कि आपको ए से लेके ई तक का ही लेटर्स को फिल करना है, तो आप कहीं ना कहीं फिर उसी के बीच के लेटर्स को वहाँ पे डालने की कोशिश करोगे। अदरवाइज अगर आप ऑप्शंस को नहीं देखोगे तो आप एंड टाइम बहुत कुछ सोचना स्टार्ट कर दोगे और वो क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम स्पेंड कर दोगे। इसलिए आपको स्मार्ट अप्रोच को फॉलो करना होगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। बढ़ते हैं आगे। In a class Dishan gets more marks than Tara. अब ये है हमारा ऑर्डर एंड रैंकिंग से रिलेटेड, ठीक है। तो दिशान जो है उससे ज़्यादा मार्क्स मिले हैं एज कंपेयर टू तारा, ठीक है, इस तरह हमने लिख लिया। Next, Asha gets more marks than Tara but less than Rohit. Asha को ज़्यादा मार्क्स मिले हैं तारा से, लेकिन रोहित से उसे कम मार्क्स मिले हैं। ये समझ आ गया। Next, Ronit gets more marks than Dishan. अब यहाँ पे एक मैं स्टार मार्क देना चाहूँगी, बहुत सारे स्टूडेंट हड़बड़ी में इसे रोहित ही रीड करेंगे और बहुत बार एग्जाम में इसी टाइप का कंफ्यूजन आपको दिया जाता है। फिर आपकी एक तो वो अरेंजमेंट बनेगी नहीं और शायद बन भी जाए तो आप रॉन्ग आंसर मार्क करोगे। तो मेरा आपको एक ही सजेशन है, जब भी आप क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो तो कॉन्सेंट्रेशन से कामली सॉल्व करने की कोशिश करो ताकि आप जो भी आंसर मारो वो करेक्ट रहे, ठीक है। तो Ronit gets more marks than Dishan. Dishan को, दिशान से ज़्यादा मार्क्स मिले हैं रोनित को, ऐसा बोला गया है, बट लेस देन आशा, लेकिन आशा से क्या है, कम मार्क्स है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो आशा आएगी वो रोनित से पहले आएगी और आशा से पहले कौन था, रोहित था, और हमारा जो अरेंजमेंट है वो रेडी हो चुका है, ठीक है। हमें ये फुलफिल करना था कि आशा जो है वो बड़ी है तारा से, तो यस वो बड़ी हो गई, ठीक है। और रोहित जो है वो आशा से बड़ा है, यस उसको उससे ज़्यादा मार्क्स मिल गए, करेक्ट। Then हमें ये भी फुलफिल करना था कि रोनित को दिशान से कम है, वो हमने बता दिया, और रोनित को दिशान से तो कम मिले लेकिन आशा से भी कम मिले, तो हमने वो भी फुलफिल कर दिया। तो हमारी सारी कंडीशन इस अरेंजमेंट में फुलफिल होती है। अब हम करेंगे क्वेश्चन का answer, who among them gets highest mark, इनमें से किसको सबसे ज़्यादा मार्क्स मिले, तो answer will be option A, that is Rohit, ठीक है। समझ आया? बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Match the column. SAARC, SAARC का हेडक्वार्टर इन्होंने बोला है कि ढाका में है, दैट इज रॉन्ग। सार्क का जो हेडक्वार्टर है वो है आपका काठमांडू, नेपाल में, ठीक है, ये आपका गलत हो जाएगा। इसी के साथ साथ आपको सार्क का फुल फॉर्म भी ध्यान में रखना रखना होगा, that is South Asian Association for Regional Cooperation. Next है असेन। असेन का फुल फॉर्म होता है Association of South East Asian Nation, जिसका हेडक्वार्टर इन्होंने बोला है कि बैंकॉक में है। ये अगेन गलत हो जाएगा, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जकार्ता, इंडोनेशिया में, तो आपका ये भी ऑप्शन गलत हो गया। द नेक्स्ट है नाटो। नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर बोला गया है Brussels, Belgium, and yes it is correct, Brussels Belgium में ही है नाटो का हेडक्वार्टर। एंड लास्ट है आपका एडीबी। एडीबी का फुल फॉर्म होता है एशियन डेवलपमेंट बैंक, एंड इसका जो हेडक्वार्टर आपके लिए दिया गया है वो है Mandaluyong, Philippines. Yes it is also correct. लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है, which of the pair given below are incorrectly matched. ठीक है, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना है। क्वेश्चन में हमें ये नहीं पूछा है कि कौन से सही है। बहुत से स्टूडेंट इसका आंसर ये भी मार्क करेंगे थ्री एंड फोर फॉलो अगर, और वो लोग जानबूझ के उस टाइप के क्वेश्चंस आपको देते हैं। तो आपको अगेन यही चीज़ बोलूँगी कि क्वेश्चन को कामली अच्छे से रीड करो ताकि आप करेक्ट आंसर को मार्क कर पाओ। तो इनकरेक्टली मैच पूछा है और वो है हमारा option one and two, so answer will be option A one and two only. ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, consider the following sequence, how many symbols are immediately followed by a number. ऐसा बोला गया कि कितने सिंबल्स हैं, ठीक है, जिनके बाद जो है नंबर, जो कि नंबर से फॉलो कर रहे हैं। तो सिंबल मतलब कि कुछ जो इस टाइप के होते हैं, ठीक है, आपको ये सीरीज में percentage, at the rate, copyright, percentage, इन सबको बोला जाएगा सिंबल। तो कितने सिंबल्स के बाद नंबर है ये हमको देखना है। तो सबसे पहले परसेंट के बाद सिक्स आ रहा है, ये एक हो गया। देन एट द रेट के बाद टू आ रहा है, ये सेकंड हो रहा है। देन कॉपीराइट के बाद क्या आ रहा है, तो ये आपका गलत हो गया। देन परसेंट के बाद एस आ रहा है, ये भी आपका गलत हो गया। सिंबल सारे खत्म हो गए। So answer will be option C, that is two. ठीक है, समझ आया, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। बढ़ते हैं आगे। Which of the following monument is not build by Shahjahan. इनमें से कौन सा मॉन्यूमेंट जो है जो शाहजहां ने बिल्ड नहीं किया है? Answer will be option A, Agra fort. Agra fort जो है वो शाहजहां ने नहीं बिल्ड किया है बल्कि अकबर ने बिल्ड किया है। ठीक है, बाकी सारे जो रिमेनिंग ऑप्शंस है जो कि Taj Mahal, Peacock Throne and Red Fort, ये तीनों भी जो है वो शाहजहां ने बिल्ड किए हुए हैं। अब आपको इस चार्ट में नजर आ रहा होगा कि अकबर ने कौन से कौन से फेमस मॉन्यूमेंट जो है वो बिल्ड किए एंड शाहजहां ने कौन से बिल्ड किए। तो अकबर ने जो बिल्ड किया वो है पंचमहल जो कि फतेहपुर सिकरी में है, देन इबादत खाना जो कि अगेन फतेहपुर सिकरी में है, आगरा फोर्ट उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, जो कि अकबर ने बिल्ड किया है, बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सिकरी में है एंड इलाहाबाद फोर्ट जो उत्तर प्रदेश में है उसे अकबर ने बिल्ड किया है। देन आपका शाहजहां ने बिल्ड किया है रेड फोर्ट जो कि दिल्ली का, ताजमहल आगरा का, मोटी मस्जिद आगरा का, जामा मस्जिद दिल्ली का, पिकॉक थ्रोन, ये सारी चीज़ें जो है वो शाहजहां ने बिल्ड की है। ये बहुत ही ज़्यादा थोड़ा कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन था और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना होगा। आगरा फोर्ट जो है वो अकबर ने बिल्ड किया हुआ है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा syllogism. All red are green, all red are green. ठीक है, ये बना लिया हमने। Then है some green are blue, some green are blue. अब हमारा कंक्लूजन क्या है? All red being a blue is a possibility. Possibility आई तो मैंने आपको एक ही चीज़ बताई है, जिस जब भी पॉसिबिलिटी ये शब्द आप देखते हो तो आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी कि जो भी पॉसिबिलिटी हमें हमारी बनाई हुई फिगर में नहीं दिखती है वो पॉसिबिलिटी क्या हो जाती है, हमारी सही हो जाती है। तो चलो देखते हैं। ऑल रेड बीइंग ब्लू, पूरे के पूरे रेड ब्लू दिख रहे हैं क्या हमको फिगर में? नहीं दिख रहे। That means इसका आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट। I hope आपको समझ आया होगा। जब भी पॉसिबिलिटी आती है एक ही रूल माइंड में रखना है, सिंपल सा रूल है। अगर हमें क्वेश्चन में दी हुई चीज़ अगर फिगर में नज़र नहीं आ रही है that means हमारी पॉसिबिलिटी करेक्ट हो जाएगी। अगर हमें फिगर में नज़र आता, कुछ फिगर इस तरह होती, ऑल रेड आर ब्लू, इस तरह अगर होता, ठीक है, अगर ये हमें नज़र आता और हमें इसके साथ पॉसिबिलिटी पूछी रहती तो वो आपका गलत हो जाता, because already है ना, ऑल रेड आर ब्लू है ना, तो उसकी पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे था क्या, ऑल रेड आर ब्लू नहीं था, इसलिए पॉसिबिलिटी क्या हो गई, करेक्ट हो गई। I hope आपको समझ आया होगा। एंड सेकेंड कंक्लूजन है at least some green is is not red. क्या बोला है, at least some green is not red. अब एक और चीज़, जब भी आपकी फिगर, आपका स्टेटमेंट कंप्लीटली पॉजिटिव है और आपको जो कंक्लूजन दिया हुआ है वो निगेटिव है, तो आपको फिगर में देखने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑटोमेटिक उसे रॉन्ग मार्क कर दोगे। ठीक है, जब भी आपका स्टेटमेंट पॉजिटिव और आने वाला कंक्लूजन अगर निगेटिव है तो वो गलत हो जाएगा, फिगर में देखने की ज़रूरत नहीं है, ये मैं आपको श्योरली बताती हूँ। ठीक है, स्टेटमेंट पॉजिटिव तो निगेटिव कंक्लूजन जो रहेगा वो गलत हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, only one follows, conclusion one follows, that is option A will be correct answer. ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा। मैंने यहाँ पे दो चीज़ें बताई आपको, पॉसिबिलिटी की भी चीज़ बताई और नॉट वाली चीज़ बताई। और नॉट वाली चीज़ कब वर्क करेगी ये बात ध्यान में रखो, जब आपका स्टेटमेंट कंप्लीटली पूरा का पूरा पॉजिटिव रहेगा तभी। अगर उसमें नॉट वाला सेंटेंस आ जाता है, नो वाला, सम नॉट वाला आता है, तो वो जो मैंने रूल बताया वो फॉलो नहीं करेगा। ठीक है, जब वो पॉजिटिव रहेगा और निगेटिव कंक्लूजन दिया हुआ रहेगा तो वो ऑलवेज रॉन्ग रहेगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following plant hormones are helpful for growth and development. इनमें से कौन से हॉर्मोन्स जो है जो कि प्लांट को ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए मदद करते हैं, ये हमें बताना है। सबसे पहला आता है आपका ऑक्सिन, ऑप्शन टू है गिबरलिन्स, ऑप्शन सी है साइटोकाइनिन्स एंड ऑप्शन फोर है एब्सिसिक एसिड। इसमें से वन, टू और थ्री जो है ये तीनों भी प्लांट की ग्रोथ के लिए हेल्प करते हैं और एब्सिसिक एसिड जो होता है वो प्लांट की ग्रोथ को स्टॉप करता है। तो हमारा जो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, वन, टू एंड थ्री जो ऑप्शंस है वो हेल्प करते हैं प्लांट को ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। आपको ये सारे हॉर्मोन्स के नाम ध्यान में रखने हैं, ऑक्सिन, गिबरलिन्स एंड साइटोकाइनिन्स। ये जो हॉर्मोन्स है ये प्लांट को मदद करते हैं ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, लेकिन एब्सिसिक एसिड जो होता है वो प्लांट की ग्रोथ को स्टॉप करता है। आपको नीचे इन्फॉर्मेशन दी है, अगर आप वो रीड करोगे तो आपको समझ आ जाएगा। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रिलेटेड टू डेटा सफिशिएंसी। पूछा क्या है क्वेश्चन में, what is the age of Maya. इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना होता है गाइस? आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि माया की एज क्या है, तो आप इसका आंसर कौन कितने स्टेटमेंट्स को लेकर बता पाओगे या फिर नहीं भी बता पाओगे, इसको कहते हैं डेटा सफिशिएंसी। जैसे कि अगर अभी यहाँ पे पूछा गया है कि माया की एज क्या है, तो आप सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट वन लेके आप इसका आंसर कर पा रहे हो क्या, या फिर स्टेटमेंट टू लेके कर पा रहे हो क्या, या फिर आप बोथ लेकर कर पा रहे हो क्या, या फिर आप इधर वन या फिर और टू से आंसर आ रहा है क्या, या फिर दोनों के मिला के नहीं आ रहा है क्या, इस टाइप के आंसर आपको करना होता है। तो आपको भी समझ आएगा जैसे हम इसका आंसर करेंगे। अब हमें यहाँ पे पूछा है कि माया की एज क्या है। अगर हम सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट वन को लेते हैं तो क्या होता है देखते हैं। हमें स्टेटमेंट वन में बोला है कि average age of Yashraj, Maya and Mohan is twenty three। अगर हमें बोला है कि एवरेज एज दिया हुआ है of Yashraj plus Maya plus Mohan जो कि दिया हुआ है ट्वेंटी थ्री। अब एवरेज एज से मैं एक हार्डली इन तीनों की जो एक्चुअल एज है कितनी हो सकती वो पता कर सकती हूँ by multiply by three, that is sixty nine. But मैं पर्टिकुलर माया की एज तो पहले स्टेटमेंट से नहीं निकाल पा रही हूँ, दैट मीन्स ओनली वन से तो आंसर नहीं आएगा। लेकिन अब मैं सिर्फ टू से निकाल पाती हूँ क्या, ये मैं देखती हूँ। अब सिर्फ टू अगर मैं देखती हूँ तो है sum of age of Yashraj plus Mohan is twenty five. अब मुझे बताओ यशराज और मोहन की बात की जा रही, माया का तो ये ऑप्शन टू में नामो निशान तक नहीं है, दैट मीन्स सिर्फ और सिर्फ टू से भी मैं इसका आंसर नहीं कर पाऊंगी। लेकिन शायद अगर मैं इन दोनों को मर्ज किया तो मैं कर पाती हूँ क्या, ये मुझे देखना होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एवरेज एज दी हुई थी यशराज, माया और मोहन की जो थी ट्वेंटी थ्री, तो एक्चुअल एज कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाइड बाय थ्री करूंगी तो इन तीनों की एडिशन हो जाएगी एज की, वो हो जाएगी सिक्सटी नाइन।
Yashraj plus Mohan plus Maya is equal to sixty nine. And उसमें ऑप्शन टी टू में ये बोला गया था कि यशराज और मोहन जो है वो उन दोनों की मिला के जो एज है वो 25 साल है। That means अगर मैं 69 में से 25 को माइनस करती हूँ तो मेरा आएगा 44, तो वो आ जाएगी मेरी बच्ची वाली एज माया की। यस, मैं उन 1 और 2 इन दोनों को जब मिला लेती हूँ तब मैं आंसर कर पा रही हूँ। That means इस क्वेश्चन का मेरा आंसर हो जाएगा both statement 1 and 2 together are needed. Option C इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। समझ आया? सिंपल सा क्वेश्चन होता है। डेटा सफिशिएंसी ऐसा होता है कि हमें सिर्फ और सिर्फ ये पता करना होता है कि कितने स्टेटमेंट्स को लेकर हम गिवन क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following article of constitutional bodies are not correctly match. Specially आजकल क्वेश्चंस में बहुत बार अभी जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो बहुत बार not related ही पूछे जाते, पूछे जा रहे हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को उसकी हैबिट हो इसलिए उसी टाइप के क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। आपको ध्यान में रखना होगा कि आपको नॉट पूछा जा रहा है कि कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, ये पूछा जा रहा है। तो सबसे पहला है हमारा आर्टिकल 324। 324 बिलोंग टू इन्होंने बोला है election commission. Yes it is correct. जो भी इलेक्शन होते हैं प्रेसिडेंट के, वाइस प्रेसिडेंट के, लोकसभा के, राज्यसभा के, विधान परिषद के, विधानसभा के, that is state legislative assembly and state legislative council, तो इनके सारे जो भी इलेक्शंस होते हैं वो आते हैं अंडर आर्टिकल 324। तो ये हो जाएगा आपका करेक्ट, मतलब ये करेक्टली मैच है। तो ये हो गया फर्स्ट। अब सेकंड है हमारा आर्टिकल 280। 280 के बोला है फाइनेंस कमीशन, ये भी करेक्ट हो जाएगा। फाइनेंस कमीशन जो आता है वो आता है हमारा आर्टिकल 280 के बीच। फाइनेंस कमीशन मतलब क्या होता है, जो फाइनेंस कमीशन हमारा दो टैक्सेस में डिवाइडेड है, स्टेट एंड सेंट्रल के बीच में डिवाइडेड है, ठीक है। तो हमारा जो फाइनेंस कमीशन आता है वो आर्टिकल 280 के अंदर ही आता है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। Then next है हमारा आर्टिकल 148 जो कि आता है CAG, controller and auditor general of India, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। जो controller and auditor general of India जो आता है वो आर्टिकल 148 के अंदर आता है, तो ये भी आपका करेक्ट मैच है, ठीक है। Then last है आर्टिकल 76 एंड उसके लिए जो गिवन, अ, है वो है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। ये हो जाएगा आपका रॉन्ग because article 76 जो आता है ना वो आपका आता है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के अंदर, और इन्होंने दिया है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया, इसलिए ये जो ऑप्शन 4 है वो गलत हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, only D, that is only 4 is not correctly match, ठीक है।
आई होप आपको समझ आया होगा और आपको पॉलिटी के क्वेश्चंस थोड़े डिफिकल्ट जाते होंगे। क्यों? क्योंकि हम जो है हमें बहुत सारी चीज़ें पता नहीं होती है। जैसे जैसे आप मेरे वीडियोस देखोगे, हर वीडियो में मैं कुछ कुछ क्वेश्चंस पॉलिटी के लेकर आऊँगी और जो भी क्वेश्चंस लेकर आ रही हूँ गाइस, वो सारे क्वेश्चन आप रट लीजिए, क्योंकि पॉलिटी ऐसा है कि आपको आर्टिकल्स तो याद रखने ही पड़ते हैं, उसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है कि आप उसको अगर एक बार पढ़ लोगे शायद वो आपको एग्जाम में याद भी नहीं आया। तो आपको जब भी मैं आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चंस लाती हूँ तो वो सारे क्वेश्चंस आपको ध्यान में रखने हैं, ताकि अगर उस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में बने तो आप करेक्ट आंसर मार्क कर पाओ। ठीक है, पॉलिटी आपको याद रखनी ही होगी बिकॉज वो बहुत कंफ्यूजन होता है और उसमें अगर आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो जिसको वो याद होते हैं वही लोग उसका आंसर करेक्ट मार्क पा-, मार्क कर पाते हैं, अदरवाइज बाकी लोग तो आंसर को स्किप कर देते हैं और उसको गलत सॉल्व करके आ जाते हैं। तो आपको आर्टिकल्स याद रखने होंगे और जितने भी इंपॉर्टेंट है गाइस आपके एंड तक के मैं सारे कवर अप करवा दूंगी। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा related to setting arrangement. M D P K R T and W are sitting around a circle facing centre. अब जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे माइंड में यही होता है कि एट लोगों होंगे और हम एट लोगों का अरेंजमेंट बना देते हैं, इसलिए मैंने आपके लिए अगेन इस टाइप का क्वेश्चन लाया। अब आपको लेटर्स को काउंट करना होगा। जब भी आपको नहीं दिया हुआ है कि एट पीपल मेंशन नहीं किया हुआ है कि कितने लोग बैठे हुए हैं, तो प्लीज़ गाइज अपना अपना टाइम ज़रूर निकालें और सबसे पहले लेटर काउंटिंग करें, तो आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली आपको कितने लोगों की सेटिंग अरेंजमेंट बनानी है। ठीक है, सबसे पहले हम लेटर्स को काउंट करेंगे। One two three four five six and seven. Total letters कितने हैं? सेवन। दैट मीन्स ये अरेंजमेंट कितने लोगों की? सात लोगों की है। हम क्या करते हैं एग्जाम में, आठ लोगों की अरेंजमेंट बनाते हैं, लोगों को बैठाते हैं। बहुत बार हमारे बैठते नहीं है, फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हमारा टाइम स्पेंड हो जाता है दो मिनट। आफ्टर टू मिनट हमको रियलाइज होता है हमारा अरेंजमेंट बैठा नहीं और हमारा टाइम वेस्ट हो रहा है। फिर हम देखते हैं क्या हुआ, क्या हुआ, क्यों नहीं बैठ रहा है। कुछ लोग उसमें से डीमोटिवेट होकर वो क्वेश्चन को स्किप कर देते हैं और मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और कुछ लोग फिर रीड करते हैं तो पता चलता है अरे सेवन लोगों का अरेंजमेंट, वो फिर से बनाते हैं, फिर उस पर और दो मिनट वेस्ट करते हैं। ऐसा करके जो दो मिनट का क्वेश्चन था उस पर आप स्पेंड करते हो फाइव मिनट्स और फिर उसका क्वेश्चन का आंसर करते हो। तो ये होती है आपकी, अगर आप शायद स्टार्टिंग का कुछ पाँच सेकेंड दे दो काउंट करने में तो आपका पाँच मिनट वेस्ट नहीं होगा। और आपको ये सिर्फ कब करना होता है गाइस, जब आपको वहाँ पे गिवन नहीं होता है, ठीक है, तब। तो आपको ये बात मेरी ध्यान में रखनी होगी कि जब भी आपको गिवन नहीं है कि कितने लोगों का अरेंजमेंट है, प्लीज़ लेटर काउंट कीजिए। तो यहाँ पे है सेवन लोगों का अरेंजमेंट। अब are sitting around a circle facing centre, सारे के सारे सेंटर देख रहे हैं। अब हम बनाएंगे सात लोगों का अरेंजमेंट।
ये हमारा सेवन लोगों का अरेंजमेंट बन चुका है। अब अब स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन को। D is second to the right of P. अब P को मैंने यहाँ पे प्लेस किया, इसके सेकेंड राइट में जो है वो D है, यहाँ पे प्लेस हो गया। आगे बढ़ते हैं। Who is third to the right of K। अब ये जो हु आया हुआ है, अगर आप मेरे सारे वीडियोस देख रहे हो तो आपको मैंने ये डाउट अभी तक जिन लोगों ने देखा होगा कॉन्जिक्यूटिवली मेरा वीडियो, तो शायद उन लोगों को इसमें कंफ्यूजन नहीं होगा और वो जो भी स्टेप लेंगे इसको सॉल्व करने के लिए वो करेक्ट स्टेप लेंगे। लेकिन जो लोग आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बताऊंगी, जो हु आता है वो उसके इमीडिएट प्रीवियस जो लेटर रहता है उसके लिए आता है, तो वो पी के लिए आया हुआ है। P is third to the right of K, K के थर्ड राइट में P है, that means K यहाँ पे प्लेस होगा, उसके थर्ड राइट में first second and third, third right में P है। करेक्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं। T is third to the right of W, who is not immediate neighbour of D. अब क्या बोला है, हु बोला है W, मतलब W के W जो है वो D का इमीडिएट नेबर नहीं है, मतलब कि W आपका यहाँ पे नहीं आएगा। और बोला है T is third to the right of W, W के थर्ड राइट में जो है वो T है, तो W कहीं ना कहीं कहाँ पे आएगा आपका, ये दो प्लेसेस बची हुई है यहीं पे आएगा। ठीक है, तो एक काम करते हैं, W को यहाँ पर प्लेस करते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमने W को प्लेस किया तो इसका थर्ड राइट कहाँ पे आएगा, वन टू एंड थ्री यहाँ पे आ जाएगा। अगर मैं W को यहाँ पे प्लेस करती तो T के लिए जगह मिलती क्या, D ऑलरेडी प्लेस्ड है। ठीक है, तो W मेरा वहाँ पे आ सकता है क्या, नहीं आ सकता है। That means W जो कंफर्म है वो यहीं पर आएगा और T मेरा यहाँ पर आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्या बोला है, M is third to the left of R, M is third to the left of R, तो R यहाँ पर आ जाएगा, इसके थर्ड लेफ्ट में आपका M जो है वो यहाँ पर आ जाएगा। हमारा अरेंजमेंट रेडी है। अब हम क्वेश्चन के आंसर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोला है, who is second to the right of T, T के सेकेंड राइट में कौन है, वन टू एम। आंसर क्या हो जाएगा, एम। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in which of the following pair is the second person sitting to the to the immediate right of the first person. अब आपके लिए ये जो फिगर है यहाँ पे ऑलरेडी अरेंजमेंट जो हमने बनाई वो आपके लिए यहाँ पे मेंशन की है। अब क्वेश्चन कैसा है अच्छे से देखो। क्वेश्चन में ये बोला हुआ है कि हमें कुछ पेयर्स दी हुई है एंड उस पेयर्स में हमें ये पता करना है कि जो सेकंड पर्सन है वो फर्स्ट पर्सन के इमीडिएट राइट में बैठा हुआ है, तो वो किस ऑप्शन में है। तो हम देखेंगे सारे ऑप्शंस को। ठीक है, सबसे पहले आपका आता है डी और टी। अब हमें देखना है सेकेंड पर्सन जो कि है आपका टी। तो टी क्या डी के राइट में आ रहा है क्या? नहीं, ये क्या आ जा रहा है, लेफ्ट में आ रहा है। ठीक है, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया।
Then है टी पी, टी और पी को देखते हैं। टी के बाद पी आ रहा है, पी सेकेंड लेटर है, अब सेकेंड लेटर टी के क्या आ रहा है, अगेन लेफ्ट में आ रहा है, ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। Then है पी आर, पी और आर को देखते हैं, आर है सेकेंड लेटर, अब आर पी के लेफ्ट में आ रहा है, अगेन फिर से लेफ्ट में आ रहा है, तो ये भी आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब नन ऑफ these है और के डब्ल्यू है, तो ऐसा डी के डब्ल्यू को मारकर मत आ जाना, कभी कभार आंसर के डब्ल्यू भी हो सकता है या फिर नन ऑफ दिस भी हो सकता है, ठीक है। जब भी नन ऑफ दिस होता है ना, आपको एक और बात बताती हूँ, जब भी ऑप्शन में नन ऑफ दिस गिवन होगा प्लीज़ सारे ऑप्शंस को क्रॉस चेक कीजिए, क्योंकि नन ऑफ दिस भी आंसर हो सकता है, ठीक है। सो then है के डब्ल्यू, के और डब्ल्यू, डब्ल्यू क्या उसका सेकेंड लेटर है और के क्या डब्ल्यू जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, राइट में आ रहा है, और हमें यही चाहिए था। ऑप्शन डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, ठीक है। यहाँ पे अगर नहीं आया रहता, ये भी गलत होता, तो आंसर हमारा नन ऑफ दिस हो सकता था। तो आपको इस टाइप में क्वेश्चन में कभी कभार नन ऑफ दिस भी आ सकता है। अगर गलती से आपका करेक्ट हुआ तो अच्छी बात हो जाएगी, लेकिन आप फिर घाई गड़बड़ में आपका मार्क्स भी खो दोगे। इसलिए अगर आपने तीन ऑप्शंस चेक किए तो आप एक ऑप्शन चेक करने के लिए घाई नहीं करना, सारे ऑप्शंस को चेक करना अगर नन ऑफ दिस है तो, ठीक है। तो के डब्ल्यू हमारा क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who was the first female secretary general of Rajya Sabha. Rajya Sabha की पहली फीमेल सेक्रेटरी जनरल कौन थी? ऑप्शन होगा option A V S Ramadevi. V S Ramadevi जो थी वो राज्यसभा की पहली फीमेल सेक्रेटरी जनरल थी, ठीक है। अब इसके साथ साथ आपको दो चीज़ें और ध्यान में रखनी है जो कि मैंने की पॉइंट्स में मेंशन किए। फर्स्ट फीमेल अगर डिप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा बोली गई तो वो थी वायलेट एल्वा, ये थी हमारी first deputy chairman of Rajya Sabha. और लोकसभा की जिस तरह हमें क्वेश्चन में पूछा था सेक्रेटरी जनरल ऑफ राज्यसभा पहली फीमेल कौन थी, वो थी वी एस रमादेवी। उसी तरह आपको एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं कि first female secretary general of Lok Sabha कौन है, तो वो थी स्नेहलता श्रीवास्तवा, ठीक है। तो स्नेहलता श्रीवास्तवा तो जो थी वो हमारी सेक्रेटरी जनरल थी लोकसभा की, ठीक है। तो ये फीमेल रिलेटेड क्वेश्चन था, first female, first female of Lok Sabha Rajya Sabha, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना होगा। अब ये हमारा ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन, इसको हम सॉल्व करते हैं। Satish is the son of Prateek, Prateek का सन है सतीश, ये हमने बना दिया। देन नेक्स्ट बोला है Siya who is Akash sister. Siya जो है वो आकाश की सिस्टर है and has a son Manish. मतलब सिया जो है वो आकाश की सिस्टर है और उसको जो बेटा है वो है Manish and daughter Sita, and उसे डॉटर भी है सीता, जो कि मैंने बताया आपको। क्या बोला है? Siya who is the Akash sister, Akash की सिस्टर है Siya, has a son Manish, उसको एक सन है Manish and a daughter Sita, और उसको एक बेटी है सीता। हमने ये बना लिया इतना। अब लास्ट क्या बोला है? Prateek is the maternal uncle of Manish. यही स्टेटमेंट जो है वो इन दोनों को मर्ज कर देगा, यही वो स्टेटमेंट है। प्रतीक क्या है? मैटरनल अंकल। मैटरनल अंकल मतलब होता है मामा, ठीक है। Prateek, Prateek is the maternal uncle of Manish. Prateek जो हो जाएगा अगर मैटरनल अंकल हो जाएगा मनीष का, that means सिया जो, ये जो अरेंजमेंट है हमारा इस तरह इसके साथ मर्जअप हो जाएगा। प्रतीक अगर मैटरनल अंकल है तो कहीं ना कहीं सिया सिया जो है वो प्रतीक की बहन हो जाएगी, ठीक है। तो हमने वो मर्ज कर दिया। अब हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है? How is Satish related to Manish. Satish जो है वो मनीष से क्या रिलेट करता है, तो वो दोनों क्या हो जाएंगे? कजिन्स हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि प्रतीक का बेटा जो है वो सतीश है और सिया का बेटा जो है वो मनीष है, तो ये क्या हो जाएंगे? एक दूसरे के कजिन्स हो जाएंगे। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। हमें कुछ दो अलग-अलग हमारे ब्लड रिलेशंस बन रहे थे, अब उसको जो मर्ज करने का, बहुत बार ऐसा ही होता है, फिर उसको एक स्टेटमेंट मिलता है हमें और वो एक स्टेटमेंट जो होता है वो हमारे जो ब्लड रिलेशन को मर्ज करता है। तो इस इस क्वेश्चन में वो ये था, Prateek is the maternal uncle of Manish, और इससे हमने ये कंक्लूड किया कि प्रतीक जो है वो सिया का भाई है। क्यों? क्योंकि वो बोला गया था वो मनीष का मामा है। मैटरनल अंकल मतलब क्या होता है? मामा। इसलिए हमारा जो अरेंजमेंट था, जो दो अलग-अलग थे वो मर्ज हो गए और हमने इस क्वेश्चन का जो आंसर किया वो था हमारा option A cousin. I hope आपको समझ आया होगा। पढ़ते हैं आगे। Who has been appointed as the first female chairman of NASSCOM? NASSCOM की पहली फीमेल चेयरमैन कौन अपॉइंट हुई ये पूछा है, तो वो होगा answer option B Rekha Menon. Rekha Menon बनी है पहली चेयरमैन जो कि नास्कॉम की बनी है। नास्कॉम का फुल फॉर्म ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है National Association of Software and Service Companies, and इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका न्यू दिल्ली में है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेखा मेनन बनी है पहली फीमेल चेयरमैन ऑफ नास्कॉम। अब आपको यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट नजर आ रहा होगा who is who का, तो अगर आप ये एग्जाम से पहले वीडियो देखकर जाओगे तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसमें आपकी सारी नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की और जो भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स है, जो भी रिसेंटली हुई है, वो सारी कवर अप की गई है। एक ही वीडियो में आपको पूरा कंटेंट मिल रहा है जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप ये वीडियो ज़रूर एग्जाम से पहले देख कर जाए क्योंकि आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अपॉइंटमेंट एग्जाम में पूछी जाती है और इस वीडियो में सारी अपॉइंटमेंट को कवर अप किया गया है उनके हेडक्वार्टर्स के साथ, उनके एब्रीवेशंस के साथ। तो आपका एब्रीवेशंस का भी पार्ट क्लियर अप होगा एंड आपका हेडक्वार्टर भी क्लियर होगा। तो आप ये वीडियो नहीं देखे होंगे जिन भी लोगों ने, तो वो ज़रूर जाकर देखें।
क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आप इस वीडियो को after this video I button पे क्लिक करके जाकर देख सकते हो। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which day has been celebrated as the world heritage day? कौन से दिन को वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया जाता है, कौन से दिन सेलिब्रेट किया जाता है? सो आंसर होगा इसका option C, eighteen of April को मनाया जाता है वर्ल्ड हेरिटेज डे। एंड इस साल का जो थीम था वो था कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर्स। तो आपको थीम भी ध्यान में रखना होगा। वर्ल्ड हेरिटेज डे का जो थीम था वो था complex past diverse future and इसे एटीन्थ ऑफ अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in a certain code language combine is written as this, so how is two word written in that code language? अब कंबाइन का जो कोड है वो हमें दिया हुआ है, हम लिख लेंगे X L N Y R M V. ठीक है, सो हमें टू वर्ड का कोड पूछा हुआ है। ठीक है, अब कंबाइन जिसको भी अपोजिट लेटर्स पता होंगे वो इस क्वेश्चन का आंसर बहुत इजीली और जल्दी कर पाएंगे, बट जिन लोगों को नहीं पता होगा वो लोग कंफ्यूज होंगे, वो लोग शायद मार्क करेंगे या फिर नहीं भी करेंगे आंसर। ठीक है, तो इसके लिए आपको अपोजिट्स पता होना इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको इस बॉक्स में नजर आ रहे होंगे। इसे कहा जाता है अपोजिट, जो कि कुछ इस तरह होता है। आपको ये थरोली याद होना चाहिए होना चाहिए। A Z B Y C X D W E V F U G T H S I R J Q K P L O M N. अगर आपको ये याद है तो शायद इसका आंसर मार्क करना आपके लिए बहुत ईजी है। सी का एक्स दिया है, L O M N B Y I R M N E V, ये क्या हो गया आपके अपोजिट्स हो रहे हैं। उसी तरह आपको इसके अपोजिट्स निकालना है, तो क्या होगा, जी टी होता है, then L O होता है, डब्ल्यू का क्या होता है, डी होता है, ए का क्या होता है, जेड होता है, आर का क्या होता है, आई होता है, डी का क्या होता है, डब्ल्यू होता है। कौन से ऑप्शन में गिवन है, ऑप्शन सी में गिवन है, तो option C will be correct answer. ये था अपोजिट वैल्यूज गिवन थी। ठीक है, अपोजिट उसके लेटर्स गिवन थे। ठीक है, I hope आपको समझ आया होगा। आपको ये जो है ना, ये आपको अगर आप कंटिन्यूसली दस बार बोलोगे ना तो ग्यारहवीं बार आप ऑटोमेटिकली आपको ये याद हो जाएगा। सिर्फ दस बार आपको फटाफट बोलना है, A Z B Y C X D W E V F U G T H S I R J Q K P L O M N. Ten times बोलो, इलेवन टाइम ऑटोमेटिकली आपको लेटर्स को बोलना याद आएगा। अगर आपको ये याद होगा तो ये बहुत बार ये वाला लॉजिक लगता है, तो आपको एग्जाम में ये हेल्प करेगा। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे। India ranked at dash place in sixteen Global Climate Risk Index 2021 by German Watch. तो क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स जो है, जो रिलीज करता है वो है जर्मन वॉच। 2021 में इंडिया ने कौन सा रैंक हासिल किया है ये पूछा जा रहा है। Answer will be option C seven. Seven इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडिया का जो 2021 का रैंक है वो है सेवेंथ, किसमें? ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में, जो कि रिलीज करता है जर्मन वॉच। और इस साल का जो एडिशन था वो था एडिशन। तो आपको सारी चीज़ ध्यान में रखनी है। सिक्सटीन्थवा एडिशन था, रिलीज करता है German Watch. Global climate risk index था 2021 का, जिसमें इंडिया का जो रैंक है वो सेवेंथ है। और टॉप मोस्ट अफेक्टेड कंट्रीज जो है, टॉप थ्री कंट्रीज जो है वो है मोजाम्बिक्यू, जिम्बाब्वे एंड बहामास। ये ध्यान में रखना होगा। टॉप तो ध्यान में रखो मोजाम्बिक्यू, टॉप थ्री भी पूछा जा सकता है या फिर तो आपको ये भी पूछा जा सकता है, इसलिए आपको मोजाम्बिक्यू ध्यान में रखना होगा कि ये टॉप पे आती है। एंड इंडिया का भी पूछा जा सकता है, इसलिए आपको इंडिया का जो है वो सेवन ध्यान में रखना है। और टॉप थ्री पे जो आती है वो है मोजाम्बिक्यू, जिम्बाब्वे एंड बहामास। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, World Bee Day is observed globally on which day every year? तो हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वर्ल्ड बी डे जो है वो हर साल कौन से दिन मनाया जाता है। तो इसका आंसर होगा option A, that is twenty of May को मनाया जाता है वर्ल्ड बी डे। बी मतलब होता है मधुमक्खी, तो इसे मधुमक्खी दिवस मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय, जो कि 20 मई को मनाया जाता है। एंड इस साल का जो थी था, थीम था वो था bee engaged build back better for bees. Bee engage build back better for bees. तो ये हो जाएगा इसका थीम, जो कि हर में B B B B B है, ठीक है। Bee engage build back better for bees, ये होगा इस साल का थीम। तो आपको ध्यान में रखना होगा बी डे मनाया जाता है twenty of May and theme को भी ध्यान में रखना होगा। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा seven eleven question mark thirty one forty seven. तो ये जो है ये हमारी है मिसिंग सीरीज। अब सेवन से जो इलेवन आया हुआ है, अब ये सीरीज कैसे फॉर्म हो रही है ये हमें फाइंड आउट करना होगा, ठीक है। तो सेवन और इलेवन का जो डिफरेंस है वो आ रहा है आपका फोर, then forty seven और थर्टी वन का जो डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है सिक्सटीन। तो आप कहीं ना कहीं ये लॉजिक लगा सकते हो कि फोर और सिक्सटीन दिख रहा है, बीच का जो लेटर आता है वो आता है फोर टू ज़ा एट एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और आता है सिक्सटीन। शायद हम इस लॉजिक से जाकर देखते हैं, अगर बन गया लॉजिक तो अच्छी बात है, नहीं बना तो कुछ और ट्राई करेंगे। तो अगर यहाँ पे प्लस फोर हुआ तो प्लस एट किया तो यहाँ पर अगर नाइनटीन आ जाएगा और फिर नाइनटीन में से अगर मैं थर्टी वन माइनस करती हूँ तो ट्वेल्व भी आता है। तो मेरा जो लॉजिक था जो मैंने लगाया वो लग गया, इसलिए ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइनटीन। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन होगा, O three is relate to Y five, so J two related to what, ये पूछा हुआ है। अब बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये ध्यान में रखना होगा कि O का जो पोजिशनल वैल्यू है वो क्या है, फिफ्टीन है। ये समझ आया, O का पोजिशनल वैल्यू कितना है, फिफ्टीन है। ठीक है, देन उसके बाद y का पोजिशनल वैल्यू कितना है, 25 है। अब आप इससे ये चीज़ का लॉजिक लगा सकते हो कि अगर आपने इसको 5 से डिवाइड किया तो आंसर आया 3, 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन। देन 25 को 5 से डिवाइड किया, 3 से 5 से डिवाइड किया तो आपका आंसर क्या आता है 5। मतलब हुआ ये कि आपको जो लेटर था उसका पोजिशनल वैल्यू दिया हुआ था एंड उसको 5 से डिवाइड किया तो आपके जो बाजू का 3 और 5 है वो बन गया था। उसी तरह हम करते हैं, जे का जो कोड है वो कितना है, 10 है। अगर मैं उसको 5 से डिवाइड करती हूँ तो 2 आ रहा है, यस। तो मैंने जो लॉजिक लगाया वो इन दोनों में तो करेक्ट ही आया, लेकिन मेरा ये थर्ड में भी वर्क कर गया। तो अब नेक्स्ट क्या होगा ये हमें निकालना है। तो नेक्स्ट किस में वर्क करेगा, टी का आता है 20, 20 को अगर मैं 5 से डिवाइड करूंगी तो आंसर क्या आ जाएगा मेरा 4। तो पहले ही ऑप्शन में आंसर आ गया टी फोर, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, करेक्ट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए टी फोर। आज हमने 24 क्वेश्चंस पढ़े। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ आए होंगे और पसंद आए होंगे। अगर आपको जो सीरीज़ चल रही है वो पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, और आपको किस टाइप के क्वेश्चंस चाहिए, आप, आ, आप आने वाला वीडियो कैसा चाहते हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि आपको नेक्स्ट सेशन उसी के बेसिस पे मिलेगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो आपको वीडियो को लाइक करना है, अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको जल्दी जो भी वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। So guys, thanks for watching and have a nice day.